भाजपा के कोई नेता यहाँ पर आए तो जरूर पूछिएगा कि देश में जब प्रधानमंत्री जी ने नोटबंदी की, उसका फायदा क्या भाजपा के नेताओं को हुआ या देश की जनता को हुआ? और चंडीगढ़ के लोगों ने तो बिल्कुल मन बना लिया कि इस बार यहाँ से भाजपा के उम्मीदवार को पटकनी देकर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार आदरणीय मनीष तिवारी जी को संसद में भेजना है। कि विपक्ष के लोगों के ऊपर सी ईडी और सीबीआई आएगी, इनके लोगों के ऊपर नहीं आएगी। और जो आ, दूसरी पार्टी छोड़कर भाजपा में आ जाता है उनके ऊपर सारी कार्रवाई बंद हो जाती है। संजय जी की बात का जवाब देता हूं, शहर उन्होंने घूमा हुआ है और घूम लिया, लेकिन अब आप बहस के लिए आइए, आप बहस से क्यों भाग रहे हैं? तो संसद में आप अपनी बात कैसे रखेंगे? आप एक उम्मीदवार के साथ बहस नहीं करना चाहते।
चंडीगढ़ लोकसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार पूरे जोर शोर से शुरू हो चुका है। कॉलोनियों में पूरे शहर के अंदर जो है प्रत्याशी अपना अपना प्रचार समर्थकों के साथ करने जा रहे हैं। रोज सुबह से उनकी जो है ये कसरत शुरू हो जाती है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हरमेल केसरी, जो कि यूथ कांग्रेस के पहले अध्यक्ष रहे हैं और चंडीगढ़ में इनका एक अपना नाम है, एआईसीसी के कोऑर्डिनेटर है सढौरा और जगाधरी की सीट से, वो आज हमारे साथ आए हैं। आइए उनसे जानते हैं कुछ चीज़ों के बारे में कि किस तरह से प्रचार चल रहा है और कहां-कहां पे किस तरह की दिक्कतें आ रही हैं।
नमस्कार। चंडीगढ़ लोकसभा के अंदर हमारे आदरणीय प्रत्याशी श्री मनीष तिवारी जी लगातार अपने सारे साथियों के साथ चंडीगढ़ के अंदर, चंडीगढ़ चंडीगढ़ की मार्केट्स, कॉलोनीज, गांव और सेक्टर्स के अंदर लगातार एक धुआंधार प्रचार हम सब लोग मिलकर कर रहे हैं और लोगों तक पहुंच रहे हैं। और जो पिछले दस साल के अंदर देश में जो माहौल एक डर का, जो एक लोकतंत्र को जो दबाने की और ख़त्म करने का जो प्रयास है, वह बात को लोगों तक पहुंचाने का पूरे कांग्रेस के आम आदमी के और जो हमारे अन्य साथी हैं इसमें, वो लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
जहां तक बात है पवन बंसल जी की, जो कि यहाँ से सांसद रहे और पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं, अभी तक चुनाव प्रचार में वो कहीं दिखाई नहीं दे रहे, इसके बारे आपका क्या कहना है?
देखिए, पवन बंसल जी हमारे बहुत आदरणीय हैं और बहुत सीनियर साथी हैं, नेता हैं वो हमारे। वह हमें पूरी उम्मीद है कि वो आने वाले दिनों में वो हमारे बीच में मिलकर आकर प्रचार करेंगे और कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार आदरणीय मनीष तिवारी जी के लिए वोट मांगेंगे, क्योंकि पवन बंसल जी का एक राजनीतिक तजुर्बा, यहाँ पर उन्होंने आठ बार चुनाव लड़ा, चार बार चुनाव जीते, चार बार चुनाव हारे, तो वो हमारे बीच में आकर ज़रूर कांग्रेस के और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार आदरणीय मनीष तिवारी जी के लिए वोट मांगेंगे, प्रचार करेंगे और उनकी जीत को सुनिश्चित करने के लिए वह ज़रूर प्रचार करेंगे।
यहाँ पर 25 कॉलोनियाँ चंडीगढ़ के अंदर हैं, जिनका वोट जो है अपने आप में एक अहम वोट है। उत्तरांचल और पूर्वांचल के लोग काफ़ी बड़ी तादाद में इन कॉलोनियों में रहते हैं। तो मैं जानना चाहता हूं कि आपका किस तरह से यहाँ पे फोकस है और किस तरह से जो है उनको लुभाने के लिए, अपनी ओर करने के लिए आप कोशिश कर रहे हैं।
देखिए, ये लुभाने वाला जो आपने शब्द किया, वह उसको मैं उचित नहीं मानता हूँ। वह हमारे परिवार के सदस्य हैं, एक चंडीगढ़ के रहने वाले लोग हैं और अकेला कॉलोनीज में नहीं, हम पूरे चंडीगढ़ में चंडीगढ़ में गांव में रहने वाले लोग, चंडीगढ़ के सेक्टर्स में रहने वाले लोग, चंडीगढ़ के नौजवानों के लिए, चंडीगढ़ की महिलाओं के लिए, चंडीगढ़ के एम्प्लॉयज़ के लिए और चंडीगढ़ के जो आपने कहा कि कॉलोनीज में रहने के लोग, सबका ध्यान आने वाले दिनों में जब इस जीत से यहाँ से हम जीत कर जाएंगे तो इन सबका ध्यान और इनकी बातों को अच्छे से जो इनके इनकी प्रॉब्लम्स हैं उनका निवारण करने के लिए कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार यहाँ पर हैं। तो हमारा ध्यान कोई अकेला कॉलोनीज पर नहीं है, पूरे हर श्रेणी के लोगों के बीच में हमने जाना है और उनसे अपना उनका समर्थन मांगना है ताकि हम ये यहाँ से हमारा हमारी ये जीत सुनिश्चित हो सके।
केसरी जी, नामांकन शुरू हो चुके हैं और स्टार प्रचारकों को बुलाने का दौर भी शुरू हो गया है। नामांकन कल संजय टंडन जी करने जा रहे हैं और अक्षय तृतीया का मुहूर्त है। जेपी नड्डा जो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो यहाँ पे कल उनके रैली के लिए भी आ रहे हैं। तो कांग्रेस की ओर से क्या योजना है? आगे बताया जा रहा है कि मोदी जी भी जो है यहाँ संजय टंडन के प्रचार के लिए पहुंचेंगे, रैली के लिए पहुंचेंगे, तो कांग्रेस की उनको जो है काटने के लिए किस तरह की योजना है?
देखिए, भाजपा क्या कर रही है या क्या करना चाहती है उस पर मैं कोई बात नहीं करना चाहता, लेकिन हाँ मैं इतना ज़रूर कह कह सकता हूँ कि जैसे आपने कहा कि मोदी जी यहाँ पर आ रहे हैं, मोदी जी को मालूम है कि अगर मनीष तिवारी जी पार्लियामेंट में पहुंचे तो वह पार्लियामेंट का ज्ञान, पार्लियामेंट की कारगुजारी का ज्ञान उनको बहुत बखूबी है। तो वह पार्लियामेंट में ऐसे ऐसे क्वेश्चंस और ऐसी ऐसी बहस के दौरान जब उनका सामना आदरणीय अमित शाह जी से या किसी और नेता से होता है तो वह उनको पार्लियामेंट में पहुंचने से रोकने के लिए नरेंद्र मोदी जी यहाँ आ रहे हैं। और मुझे लगता नहीं कि मोदी जी का ये प्रयास सफल होगा, क्योंकि चंडीगढ़ के लोगों ने, हर वर्ग के लोगों ने, नौजवान महिलाओं ने और सब लोगों ने मन बना लिया है कि हमें मनीष तिवारी जी को पार्लियामेंट में पहुंचना है ताकि वो पार्लियामेंट में पहुंचकर हमारे हर हर बात का, हर बात को पार्लियामेंट में पहुंचा सके।
मैं दोबारा उसी सवाल पे आता हूं कि पवन बंसल जो हैं अभी तक आपके प्रचार में दिखाई नहीं दिए, तो क्या बगैर पवन बंसल भी बेड़ा पार लग पाएगा?
देखिए, मैं अपनी आपकी बात को दोहराता हूँ। अब हम पवन बंसल जी हमारे आदरणीय नेता हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि जिस दिन मनीष तिवारी जी अपना नामांकन करेंगे उस दिन हमारे साथ होंगे और उसके बाद भी जब तक हमारा चुनाव ये प्रचार चलेगा वो कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार के जीत के लिए ज़रूर प्रचार करेंगे और उनकी जीत सुनिश्चित करने के लिए यह सीट खड़गे जी, सोनिया गांधी जी और केजरीवाल जी के झोली में डालने के लिए हंड्रेड परसेंट प्रचार करेंगे।
आ, एक बात जो भाजपा कह रही है, वो लगातार कह रही है कि कॉलोनी का वोट हो चाहे एक सामान्य आदमी का वोट हो, आ, मोदी जी ने इतना काम किया है, इतनी नीतियां जो हैं उनकी फेवर में बनाई है एक आ, निचले तबके की फेवर में, तो वो कहीं ना कहीं जो है भाजपा को जो है बढ़त दिला रही है यहाँ पे। वो साठ परसेंट का उन्होंने टारगेट भी रखा है यहाँ से वोटों का। आपका क्या कहना है?
देखिए, हर राष्ट्रीय पार्टी अपना अपना एक टारगेट रखकर चलती है, लेकिन सिर्फ मैं भाजपा के नेताओं को सिर्फ एक ही बात पूछना चाहता हूं कि वो कह रहे हैं कि हमने बहुत, सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दें कि जब देश के अंदर इश्यूज बहुत हैं, बात करने के लिए बहुत है, लेकिन देश के अंदर आपने जब नोटबंदी की थी उसका फायदा देश के किस आदमी को हुआ? सिर्फ एक बात का जवाब, एक बात का जवाब कोई भी भारतीय जनता पार्टी का ऊपर से लेकर नीचे तक कोई भी नेता इस बात का जवाब दे दे। इन्होंने 10 साल में देश को पीछे करने का काम किया है। आपके पास अगर किसी समय भाजपा के कोई नेता यहाँ पर आए तो जरूर पूछिएगा कि देश में जब प्रधानमंत्री जी ने नोटबंदी की उसका फायदा क्या भाजपा के नेताओं को हुआ या देश की जनता को हुआ? इतनी बड़ी बड़ी लाइनें देश में लगा दी आपने, कितने लोगों की मृत्यु हुई, किसी ने उनको नहीं पूछा। ऐसे बहुत सारे इश्यूज और बहुत बहुत कुछ बोलने को आपके इस चैनल पर है, लेकिन सिर्फ एक ही सवाल कि नोटबंदी का फायदा देश में किसको हुआ? ऐसे फैसले लेने किस किस से पूछकर फैसले लिए? क्या प्रधानमंत्री जी ने उस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर से या आरबीआई गवर्नर से डिस्कशन की? कुछ फैसला किसी से पूछकर नहीं किया जाता। एक तानाशाह इस देश को चलाने की कोशिश कर रहा है और उस तानाशाही को ख़त्म करने के लिए आज देश के लोगों ने मन बना लिया है और चंडीगढ़ के लोगों ने तो बिल्कुल मन बना लिया है कि इस बार यहाँ से भाजपा के उम्मीदवार को पटकनी देकर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार आदरणीय मनीष तिवारी जी को संसद में भेजना है।
आपको कैसे लगता है कि लोकतंत्र खतरे में है और संविधान जो है खत्म करने की साजिश है? 400 सीटें जरूर मांग रहे हैं, वो बता रहे हैं, लेकिन आपको किस एंगल से लगता है कि संविधान खत्म हो जाएगा?
देखिए, जब प्रचार करना है तो वो 500 भी कह सकते हैं, 600 भी कह सकते हैं, हमें उससे कोई इतराज नहीं है। संविधान आप कह रहे हैं खतरे में कैसे है? आप देखिए, जब से देश में संसद बनी है 1952 से लेकर आज तक कभी नहीं हुआ कि एक बार में लगातार 140 से 50 सांसदों को संसद से निकाल दिया गया हो, ऐसा कभी नहीं हुआ। कोई भी लोकसभा हो देश की, ग्वालियर हो, गुना हो, कोई भी लोकसभा हो, <clears throat> संसद को देश की देश के उस उस क्षेत्र के लोग चुनकर इसलिए भेजते हैं ताकि वह अपने लोगों की बात संसद के अंदर वहाँ के मंत्रियों के सामने, प्रधानमंत्री के सामने रख सके। लेकिन भाजपा ने क्या हथकंडा अपनाया? आज तक देश में ऐसा कभी नहीं हुआ। इसलिए लगता है कि देश में लोकतंत्र और इस, इस इसको खत्म करने का प्रयास कर रहा है। 140 से ज्यादा सांसद आपने संसद से निकाल दिए। दूसरी बात, सवाल मैं फिर वही कह रहा हूं, हजारों सवाल हैं। जिस दिन संसद के अंदर वो तीन लोगों ने आके जंप करके एक वो रंग उड़ाया, एक उसको एक छोटा कहते हैं रंग वाला बॉम्ब वो किया, उनके ऊपर आज तक कोई भी साथी बता दे क्या कार्रवाई की गई? क्या कोई संसद सांसद या कोई मंत्री या कोई भाजपा का नेता बता सकता है उनके ऊपर क्या कार्रवाई की गई? क्योंकि उनका जो पास था वो भाजपा के सांसद के नाम से बना था। तो ये लोकतंत्र, आप ईडी, सीबीआई, इसका प्रयोग कितने लोग कितने लोग हैं जो ईडीआई, सीबीआई सीबीआई जिनके जो आ, आ, इनके लोग हैं, सिर्फ विपक्ष के लोग इनको नजर आते हैं कि विपक्ष के लोगों के ऊपर सी ईडी और सीबीआई आएगी, इनके लोगों के ऊपर नहीं आएगी। और जो आ, दूसरी पार्टी छोड़कर भाजपा में आ जाता है उनके ऊपर सारी कार्रवाई बंद हो जाती है। तो ये सीधे सीधे एक देश एक देश एक तानाशाही की तरफ जा रहा है, जिसको रोकने का काम देश की जनता विपक्षी पार्टियों के साथ मिलकर करेगी।
लोकसभा का चुनाव है, आपको क्या लगता है केसरी जी कि यहाँ स्थानीय मुद्दे भी बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो कि केंद्र के स्तर पे ही है हल होते हैं, तो आपको क्या लगता है कि ये चुनाव राष्ट्रीय मुद्दों को लेके चल रहा है या कि लोकल मुद्दे भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं? क्योंकि एक उम्मीद लगाए हैं यहाँ के जो लोग हैं, वोटर हैं, कि यहाँ के मुद्दे जो बरसों से मैनिफेस्टोस में डलते रहे हैं उनका कोई हल नहीं निकला।
देखिए, यहाँ यहाँ का चुनाव बिल्कुल स्थानीय मुद्दों को लेकर है। आप ही ने खुद ही कह दिया कि बरसों से मैनिफेस्टो में, आप 2014 का 2019 का मैनिफेस्टो उठाकर देख लीजिए, कोई भी मुद्दा हल नहीं हुआ। Lease hold to free hold वाला मुद्दा हल नहीं हुआ। एम्प्लॉयज हाउसिंग स्कीम आज भी वहीं खड़ी है। और इसके बाद आप देखिए वन टाइम सेटलमेंट जो हाउसिंग बोर्ड के हमारे रहने वाले लोग मांग रहे हैं, उनके साथ बिल्कुल न्याय नहीं हुआ। अलग अलग समय पे अलग अलग नेताओं ने भाजपा के खुशियां मनाई, लड्डू बांटे की मालिकाना हक मिल गया। लेकिन आज अगर आप कॉलोनीज में जाकर पूछेंगे कि किसको मालिकाना हक मिला, तो वो नील बटा जीरो है। लेकिन दिखावे के लिए, अखबार में आने के लिए या मीडिया में आने के लिए लड्डू जरूर अलग अलग नेताओं ने बांटे हैं, लेकिन आज तक मालिकाना हक किसी भी चंडीगढ़ के रहने वाले लोग को, नए लोगों को नहीं मिला है। तो ये मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूं, आपको एक आपके चैनल पे बात कहना चाहता हूं, जो ये lease hold to freeze hold free hold जो मुद्दा है, इसका अगर जहां से आदरणीय मनीष तिवारी जी अभी सांसद हैं अनंतपुर साहब, उसमें नंगल में कुछ आ, आ, कुछ छोटे बूथ और छोटे मकान थे जिनमें लीज होल्ड फ्री होल्ड था, उन्होंने उसको वहां पर करवाया है। तो उनके लिए ये कोई करवाना एक उनकी आ, कोई मुश्किल नहीं है अगर वो यहाँ से सांसद बनते हैं। तो ये मुद्दे आदरणीय मनीष तिवारी जब बनते हैं, आपको हल होते हुए भी आप ही के चैनल पर जरूर दिखाएंगे।
2014 से पहले जो है भाजपा से पहले यहाँ पे कांग्रेस के एमपी रहे हैं, तो कोई लीज होल्ड से फ्री होल्ड का मुद्दा हो, चाहे एम्प्लॉयज़ की हाउसिंग का मुद्दा हो, या बीस बीस साल से एम्प्लॉयज़ कॉन्ट्रैक्ट पे और आउटसोर्सिंग पे काम कर रहे हैं, उनका मुद्दा हो, उनको नियमित नहीं किया जा रहा, उनको किसी भी टाइम जो है नौकरी से बाहर निकाल दिया जाता है। तो ये मुद्दे 2014 के बाद नहीं आए, उससे पहले के ही चल रहे हैं जब आपके सांसद थे।
आपने बिल्कुल ठीक कहा है और ये मुद्दे उसी वक्त के चल रहे हैं और शायद इसी कारण जनता ने हमें पिछले दस साल से हमें बाहर कर दिया और यहाँ से हमारे उम्मीदवार नहीं जीत सके। लेकिन दस साल का समय उसके बाद जनता ने भाजपा को भी दिया, भाजपा के सांसद को दिया, भाजपा के अध्यक्ष को दिया। वह ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि वह भी इस इन मुद्दों को हल करवाने में नाकामयाब हुए हैं। लेकिन अब पार्टी ने यहाँ पर आदरणीय मनीष तिवारी जी को भेजा है, तो मैं चंडीगढ़ के आ, समस्त जिन लोगों के ये इश्यूज हैं उनको ये आश्वासन और पूरे जोर के साथ कह सकता हूं कि आपके ये सभी मुद्दे करवाने की क्षमता एक जो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में अधिवक्ता हैं, वह इन इसको करवाने की क्षमता पूर्ण रूप से रखते हैं और पहले भी उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र में इन मुद्दों को हल करवाया है। तो आप इनको आदरणीय मनीष तिवारी जी को अपना समर्थन देकर संसद में भेजिए और पूरे यकीन के साथ मैं कह सकता हूं कि आपके सभी मुद्दे हल होंगे चंडीगढ़ निवासियों के।
मनीष तिवारी लगातार जो है एक चुनौती संजय टंडन को दे रहे हैं, भाजपा के जो प्रत्याशी हैं, बहस की चुनौती खुले मंच पे, निष्पक्ष मंच पे, कि आप किसी भी राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और स्थानीय मुद्दों को लेकर मेरे से बहस कर लो। आप इसको कितना जायज मानते हैं, क्या आप क्या लगता है आपको?
देखिए, पिछले 22-23 साल से राजनीति में हूं तो हमेशा देखता हूं चैनल्स पर, आ, मीडिया घरों में हमेशा आमने सामने बैठकर जो उम्मीदवार होते हैं, चाहे वो तीन उम्मीदवार हों, चार हों या दो ही हों, उन उनमें ये बहस होती है मुद्दों को लेकर। लेकिन मुझे नहीं मालूम कि संजय जी इस बात को लेकर क्यों पीछे हट रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है। लेकिन हमारे उम्मीदवार मनीष तिवारी जी आज शायद आज इस चीज़ को नौ या दस दिन हो गए हैं, आ, संजय जी मीडिया पे बोल रहे हैं कि पहले आप शहर घूम लीजिए। शहर, मैं संजय जी की बात का जवाब देता हूं, शहर उन्होंने घूमा हुआ है और घूम लिया, लेकिन अब आप बहस के लिए आइए। आप बहस से क्यों भाग रहे हैं? क्या आप चंडीगढ़ के लोगों के लिए, अगर आप संसद में क्या, अगर आपको यहाँ से लोग जितवा कर भेजते हैं तो संसद में आप अपनी बात कैसे रखेंगे? आप एक उम्मीदवार के साथ बहस नहीं करना चाहते, आप आइए बहस कीजिए। आप अगर बहस नहीं कर करना चाहते, नहीं आप बहस उनके साथ, आप अपने को काबिल नहीं समझते, आप सामने तो आइए, कुर्सी पर तो आइए, दो चार अमृतसर के चुटकुले ही सुना दीजिए, लेकिन आपको आना पड़ेगा। चंडीगढ़ की जनता आपको इस बहस के लिए इनवाइट करती है, चंडीगढ़ के लोग आपको इस बहस के लिए इनवाइट करते हैं। आप आइए, बहस कीजिए, अपनी बात को रखिए, ताकि चंडीगढ़ के लोग जिन्होंने आपको समर्थन देना है, आइदर आपको देना है या मनीष तिवारी जी को देना है, आप आइए, आप उनसे बहस कीजिए और अपनी बात को रखिए।
तो ये थे हमारे साथ वरिष्ठ कांग्रेसी नेता हरमेल केसरी, जो कि पेशे से एडवोकेट हैं। इनका कहना है कि लोकतंत्र देश में जो है इस वक्त खतरे में है, संविधान किसी भी वक्त खत्म किया जा सकता है। इस तरह की प्रैक्टिस जो है भाजपा की केंद्र सरकार की चल रही है। ईडी और सीबीआई जो है लोगों के दूसरे विपक्षी नेताओं के पीछे लगाई जा रही हैं। इसलिए आप जो है इस सरकार को बदलने का काम कीजिए। साजन शर्मा, अर्थ प्रकाश के लिए चंडीगढ़ से।